नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। काफ़ी लोगों के द्वारा कमेंट के माध्यम से, मैसेज के माध्यम से बच्चे पूछ रहे थे, सर जो ये वन दरोगा आ रही है ये कब आ रही है, पीटी किस स्कोर से इसमें होगा, इसकी Eligibility क्या है, इसका Syllabus क्या रहेगा, पैटर्न ऑफ एग्जाम क्या रहेगा। ठीक है, तो इन सभी चीज़ों की एक शॉर्ट जानकारी मैं बहुत कम समय में आपको दे दे रहा हूं। ये अभी UPSSSC से ये पता चल रहा है कि जो वैकेंसी आने वाली है वो आपकी ये वन दरोगा आने वाली है और उसके बाद एजीटीए आने वाली है। ठीक है, तो जितने भी आपके सवाल हैं इस वैकेंसी से रिलेटेड कि Notification कब आएगा, पद कितने होंगे इसमें, 2000 पीटी 2021 का स्कोर कार्ड लगेगा या 2022 का स्कोर कार्ड लगेगा, Salary आपकी कितनी बनेगी, Eligibility क्या है, Syllabus क्या है, मोड ऑफ सिलेक्शन क्या है और उम्र क्या है, एक एक करके हम लोग जिक्र करेंगे यहाँ पर। ठीक है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पर आपके कि Notification कब आएगा, तो जो पता चल रहा है कि आपका, जानते ही हो UPSSSC थोड़ा सा लेजी इंसान है, किसी तरह कोई काम करते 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 समय लग जाता है इसको। ठीक है, फिर एग्जाम कराते कराते और समय लगता है। तो ऑन अप्रोक्स जो बताया जा रहा है कि अभी जो वैकेंसी आएगी वो UPSSSC के द्वारा नहीं और कोई नहीं देखने को मिलेगा, वो आपको वन दरोगा ही देखने को मिलेगा। ठीक है, वन दरोगा की ही अगली वैकेंसी जब भी UPSSSC का Notification आएगा वो समझ लो यही आएगा, ये ध्यान रखिएगा। अब UPSSSC काम करना शुरू की है, आप लोग देख रहे होंगे कि इधर जो है मुख्य सेविका का Syllabus आ गया, उसके बाद से उत्तर कुंजी आपकी लेखपाल की भी आ गई संशोधित वाली। तो कहीं ना कहीं ये आप कह सकते हो कि सितंबर लास्ट तक या अक्टूबर तक इसको हम देख सकते हैं, सितंबर या लास्ट या अक्टूबर में देख सकते हैं, यही माना जा रहा है अनुमाना। पदों की संख्या इसमें 700 प्लस पोस्ट आ रहा है। ठीक है, वन दरोगा के 700 प्लस पोस्ट आ रहे हैं, बहुत अच्छी, जिसको हम बोल सकते हैं फॉरेस्ट इंस्पेक्टर यही होता है, ये ध्यान रखना। इसके पहले वन रक्षक हुआ था, उसमें पीटी नहीं लगा था, वो पहले की वैकेंसी थी। ठीक है, अब पीटी 2021 लगेगा या 22, तो भैया उम्मीद है कि पीटी 2021 लगेगा, क्योंकि 22 का रिजल्ट या अगर सितंबर में आ गई तो कहां लगेगा, जाहिर सी बात है 21 से लेगा। अगर अक्टूबर, अक्टूबर में तो आपका एग्जाम ही है, वो भी 15-16, तो उतना लेट तो नहीं है। जो पता चल रहा है आयोग के द्वारा, ये ये नहीं पता चल रहा है, ये तो कहा जा रहा है कि सितंबर अक्टूबर तक आ गई तो भैया 21 का PET Score लगेगा, ये भी कहा जा रहा है, ठीक है, कि पीईटी 2021 का स्कोर कार्ड लगेगा, उसी से Eligibility आपकी, वही लोग ही फॉर्म भर पाएंगे जो पीईटी 2021 दिए हैं। हाँ, पीईटी देना अनिवार्य है, जो पीईटी नहीं दिया है 2021 वाला वो फॉर्म नहीं फिल करेगा। कई बार आप लोग यही चीज कमेंट में पूछते रहते हो। हाँ, इस भर्ती के लिए पीईटी जरूरी है 2021 वाला। एज क्या है, तो एज आपका वही 21 से 40 साल की उम्र मांगा है आपसे, 21 से 40 साल की उम्र होनी चाहिए। और थोड़ा सा अगर हम बात कर लें आपका, ठीक है, कि Eligibility क्या है इसमें, तो Eligibility जो है बीएससी, क्योंकि जो कॉम्बिनेशन दिया है ना वो हमें लग रहा है बीएससी या बीटेक वाले जो होंगे या बीए बीई वाले या बीई वाले ये एलिजिबल होंगे। क्यों बीएससी का इसलिए मैंने बोला कि जो कॉम्बिनेशन दिया है कि दो सब्जेक्ट, जो सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन है, डिटेल आपका जो है पूरी वीडियो आलोक सर के द्वारा आपको दी गई है, उसका लिंक जो है इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आप लोग पूरी तरह डिटेल देख लेना। क्योंकि यहाँ पे गणित हो या फिजिक्स हो या केमिस्ट्री, कोई भी दो सब्जेक्ट से अगर आप ग्रेजुएट हो, चाहे आप संख्या के लिए हो, चाहे पर्यावरण, चाहे एग्रीकल्चर, ठीक है, तो इस बीएससी में एग्रीकल्चर स्ट्रीम भी आ जाएगा, बायो स्ट्रीम भी आ जाएगा, मैथ्स वाले भी आ जाएंगे, तो वो हो गए। और बीटेक और बीई वाले भी एलिजिबल होंगे, बीए वालों के लिए नहीं है। अगर आप ग्रेजुएशन में कोई भी ग्रेजुएशन किए हो और जो सब्जेक्ट दिया है Notification में, जो आपका गैजेट आया था उसमें, उसमें अगर दो सब्जेक्ट से, मिनिमम दो सब्जेक्ट से आप ग्रेजुएट हो तो आप एलिजिबल होगे, ठीक है, ये लिखा हुआ है उसमें। और ठीक है, उसमें कहीं बीएससी वएससी लिखा नहीं है, लेकिन हाँ जाहिर सी बात है जो सब्जेक्ट दिया वो बीएससी के ही है। मोड ऑफ सिलेक्शन क्या होगा, रिटेन एग्जाम होगा और फिजिकल होगा। अब रिटेन एग्जाम में आप पूछोगे सर रिटेन एग्जाम में क्या हो सकता है, Syllabus क्या हो सकता है। जैसा कि हमने देखा था वन रक्षक का पेपर, तो वन रक्षक के पेपर में जो चीजें थी ऑन अप्रोक्स हम एक तरह से एक्सपेक्टेड बता रहे हैं भाई, मेरा कोई ये नहीं, अभी कोई आयोग ने नहीं दिया है, एक्सपेक्टेड जो एक ऐसा लग रहा है कि वन रक्षक की तरह इसका भी Syllabus होगा। जैसे आपका रीजनिंग में मैथ्स पूछा था, रीजनिंग और मैथ के जो आपके 60 क्वेश्चन थे ना, वैसे रीजनिंग का क्वेश्चन ज्यादा रहेगा, मैथ के क्वेश्चन कम रहेंगे, ठीक है। जीएस के 60 क्वेश्चन और हिंदी के 80 क्वेश्चन, ये मैं एक एक्सपेक्टेशन बता रहा हूं कि ऐसा 60 60 120 और 80 मतलब 200 प्रश्न आपका होगा और वन बाई फोर्थ आपका निगेटिव हो सकता है, ठीक है। तो ये ध्यान देना है, वन बाई फोर्थ या one by third, maximum chance है वन बाई फोर्थ के होने का। तो हो सकता है इसी पैटर्न को वो रिपीट करे जो वन रक्षक वाला पैटर्न है, या हो सकता है कुछ और करे, ये Notification आने के बाद क्लियर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन उम्मीद यही है कि हो सकता है कि इसी को फॉलो किया जाए, ठीक। उसके बाद से रिटर्न जब दे लोगे, ये पैटर्न एमसीक्यू बेस्ड होगा एग्जाम आपका। उसके बाद से जो सेकंड फेज होगा, इसको देने के बाद जितने लोग शॉर्टलिस्ट होंगे वो आपके फिजिकल एग्जाम देंगे। उसके आपके हाइट में कुछ चाहिए एक तिरसठ चाहिए, चेस्ट आपके चौरासी चाहिए, फीमेल की हाइट 150, कई जगह फीमेल की चेस्ट नहीं पूछता है लेकिन यहां पर फीमेल का भी 79 दिया है। उसके बाद से रनिंग आपको करना है, जैसे फॉरेस्ट, यहां पर देखो रनिंग क्या है, अच्छा खासा रनिंग मांगा है, 25 किलोमीटर मेल कैंडिडेट को, जो पुरुष वर्ग है आपका, पुरुष वर्ग को 25 किलोमीटर 4 घंटे में दौड़ना है और महिला वर्ग को 14 किलोमीटर 4 घंटे में दौड़ना है, ठीक है। तो एक तरह से टाइम है आपके पास, रियल आप थोड़ा सा रनिंग करते रहो मैराथन टाइप वाली, तो वो आप कर ले जाओगे, ठीक है। उसके बाद से हम लोग थोड़ा सा आप बता पूछते हो कि सर इसकी Salary क्या रहेगी वन रक्षक की, तो ऑलमोस्ट हमें लगता है अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की जॉब है। इसका जो पे मैट्रिक्स है, ग्रेड पे तो आप छटी गया है, मेनली मैट्रिक्स से देखा जाता है, लेवल पांच, पे लेवल पांच का है। पे मैट्रिक्स उनतीस हजार दो सौ से बानवे हजार तीन सौ है, इसका मतलब कि उनतीस हजार दो सौ आपको बेसिक मिलेगा ही मिलेगा, उस पर आपको डीए बढ़ चुका है, चौंतीस परसेंट डीए जोड़ लोगे तो नौ हजार नौ सौ अट्ठाईस रुपया, मतलब उनतालीस हजार एक सौ अट्ठाईस रुपया आपका सिर्फ डीए और बेसिक मिला के हो रहा है। अभी इसमें कुछ अलाउंसेस जोड़ोगे, कुछ डिडक्शन होगा, तो हम कह सकते हैं कि बयालीस से चौवालीस इन हैंड आपको मिल सकता है इसमें Salary, तो अच्छा खासा Salary है। अब रही बात कि सर क्या इसकी पीटी का स्कोर कितना जाएगा, भाई देखो पीटी का स्कोर कितना जाएगा, 700 पोस्ट है। अब फॉर्म कितने भरे जा रहे हैं, क्योंकि एक आपका फिल्टर लग चुका है कि बीएससी और बीटेक वाले ही, मतलब टेक्निकल वाले ही इसको अप्लाई कर सकते हैं ऑलमोस्ट, ठीक है, मैं ये बोल रहा हूं। तो फिल्टर लग चुका है, आपने देखा 8000 पोस्ट के लिए बासठ नंबर कट ऑफ गई थी, ठीक है, तो 700 पोस्ट है, आप समझ सकते हो जितने फॉर्म जाएंगे उसके अपेक्षा 15 गुना, इसके 15 गुना अभ्यर्थी आपको बुलाए जाएंगे, ठीक है, 15 गुना इसके अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे, तो कितने पर आपका हो सकता है कट ऑफ, तो ऑलमोस्ट इतना जान के रखो कि कट ऑफ जब तक फॉर्म आपका कितना फिल नहीं हो रहा है उसके अकॉर्डिंग हम नहीं बता सकते। जब फॉर्म आपका, क्योंकि नंबर ऑफ कैंडिडेट भी तो जरूरी है, जब तक नंबर ऑफ कैंडिडेट नहीं पता चलेगा हम कैसे बता, हो सकता है फॉर्म ही कम पड़े, जब फॉर्म कम पड़ेगा तो आपका क्या हो जाएगा, कट ऑफ नीचे आ जाएगी, अगर फॉर्म ज्यादा पड़ा तो कट ऑफ ऊपर जाएगी। तो इसके बारे में अभी प्रिडिक्शन कुछ नहीं कहा जा सकता है, लेकिन हाँ जितने लोग पैंसठ से ऊपर हो या सत्तर से ऊपर हो तो वो तैयारी करते रहना, ठीक है, पैंसठ और सत्तर के ऊपर वाले जितने हो तैयारी करते रहना। देखो ये मेरा अनुमान है भाई, कुछ भी हो सकता है, इसमें मैं कोई भविष्यवाणी नहीं कर रहा हूं। जब तक फॉर्म नहीं एग्जैक्ट पता चलेगा कि कितने फिल होंगे, ऐसे हम अंदाजे कुछ नहीं बोल सकते हैं। मैं बस एक सहूलियत के लिए आपको बोल रहा हूं कि इतने वाले थोड़ा मतलब एक मानसिक अपनी स्थिति बना लो कि वन दरोगा आ रही है, ठीक है। और भी जो इससे रिलेटेड आपकी क्वेरी है आप इस वीडियो के कमेंट में बता सकते हो।
पूरी टीम कोशिश करेगी कि आपके इस वन दरोगा से रिलेटेड जो भी क्वेरी उसको सॉल्व किया जाए। हाँ, कुछ बच्चे ये बोल रहे थे कि क्या सर आप इसका पेड कोर्स निकालोगे? बच्चों देखो, आप जो बोल रहे थे सर, कुछ बच्चे तो बोल रहे हैं कि सर आप पेड कोर्स निकाल दो, ला दो, हम लोग तैयारी करने लगे हैं इसका। तो सिंपल सी बात है, देखो इसका अभी जिसको जिसको कोर्स चाहिए आप कमेंट के माध्यम से, ठीक है, कमेंट के माध्यम से आप बता सकते हो। तो इसका पेड कोर्स आपका Pariksha Plus ऐप पर आएगा, आप इंस्टॉल कर लो, ठीक है, आप Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल कर लो, ठीक है, Pariksha Plus ऐप इंस्टॉल कर लो, वहां पे आपको जानकारी मिल जाएगी। और जल्द ही इसका पेड कोर्स आएगा। एक बार थोड़ा हम सोच रहे हैं कि चीजें एकदम हंड्रेड परसेंट हो जाए कि क्या वही वन रक्षक वाला ही सिलेबस रहने वाला है, तो एकदम हम लोग तैयार हो जाएंगे कि ऑलमोस्ट हमें लग रहा है कि 80 परसेंट से 90 परसेंट तक उम्मीद कि वही सिलेबस आपका रहेगा, ठीक है। तो आप तैयारी भी वही चीज रखो। देखो रीजनिंग तो आपका आता ही आता ही हर एग्जाम में आपका, उसके बाद जीएस पढ़ना ही पढ़ना, हिंदी आपका आयोग में आता ही आता है, तो ये चीजें तो रहेगी ही रहेगी, कोई ऐसा पर्टिकुलर चीज तो है नहीं, ठीक है। जैसे मान लो जैसे मुख्य सेविका हो गया, ये पर्टिकुलर मांगा था, तो इसमें कोई पर्टिकुलर नहीं है, इसमें इतने अलग अलग चीजें हैं कि उसका सिलेबस बनाएगा तो फिर दिक्कत हो सकता है, जैसे मुख्य सेविका के अलग से बना दिया, ठीक है। लेकिन जब तक नहीं आता है तो आप लोग नोटिफिकेशन ऐप इंस्टॉल कर लो, जल्द ही आपको सूचित कर दिया जाएगा। और जिसको चाहिए वो बता देना कि सर मुझे चाहिए, मुझे बैच, तो हम उस हिसाब से एस्टिमेट करेंगे और फिर बैच को जो है निकालेंगे, ठीक है। तो जो भी दिक्कतें हो आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड, कोई क्वेरी हो तो आप जरूर पूछ सकते हैं, कोई सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन से दिक्कत हो तो आपको वीडियो आलोक सर वाली मैं दे दूंगा, उसमें वो काफी डिटेल में बताए हैं चीजों को कि कैसे कैसे होगा, ठीक है, उस वीडियो को देख लेना, ठीक। और जो भी आपके क्वेरी बच रहे हो तो वो कमेंट जरूर करिएगा, हम पूरी कोशिश करेंगे आपके क्वेरी को समाप्त करने के लिए। इसी के साथ मैं आप सभी से विदा लेता हूं, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।